चलो, तो DRUGS AND ALCOHOL ABUSE जो है अभी हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं। और ड्रग्स और अल्कोहल अब्यूज जो है बेटा, तो यहाँ पे देखिए बेटा जो सर्वे है और जो स्टेटिस्टिक्स है, ठीक है, तो सर्वे एंड स्टेटिस्टिक्स जो है यहाँ पे आज के टाइम पे बेटा ये बता रहा है कि आज का जो यूथ है, ठीक है, इसमें ड्रग्स और अल्कोहल का जो यूजेस है काफी हद तक के बढ़ गया है, ठीक है। अब काफी हद तक के बढ़ गया है मींस यदि हम देखें तो यहाँ पे, ठीक है, जिसकी वजह से फाइनली मैक्सिमम पर्सन को इसके हार्मफुल इफेक्ट्स जो है वो दिखने को मिल रहे हैं, ठीक, क्योंकि यदि अब उन्हें हम लोग प्रॉपर एजुकेशन और गाइडेंस नहीं दिया गया तो एक टाइम ऐसा आएगा बेटा कि उनका जो हेल्थ और लाइफ स्टाइल वैसे तो अभी से ही डेंजरस होने लगा है, उनका बिहेवियर पैटर्न जो है बहुत कुछ चेंज होने लगा है, ठीक है। तो ये सारी प्रॉब्लम जो है किसकी वजह से आ रही है, तो ये बेटा कुछ ड्रग्स वैसे तो या फिर अल्कोहल, ये हमारे बेटा मेडिसिनल पर्पस के लिए बहुत ही हेल्पफुल है, बट आज के टाइम पे मैक्सिमम पर्सन जो है इसका गलत यूज कर रहे हैं, ओके। अब यहाँ पे ये सारी जो प्रॉब्लम्स हैं जिसकी वजह से बेटा बहुत सारे यहाँ पे डिफरेंट टाइप की प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही है। तो यहाँ पे पहले तो हम लोग सबसे पहले ड्रग्स और उनके क्या इफेक्ट होते हैं वो हम देखेंगे, फिर ये ड्रग्स और इनके इफेक्ट के साथ ही साथ ड्रग कैसे अब्यूज है, ठीक है, और एडोलसेंस जो है वो वाला पोर्शन हम लोग यहाँ पे स्टडी करेंगे। तो पहली चीज तो बेटा कुछ ड्रग्स जो कॉमनली सबसे ज्यादा जो यूज किया जाता है, एक तो ओपियोइड है, कैनाबिनॉइड्स है और कोका एल्केलॉइड्स है। ओके, क्या क्या बेटा, opioids, cannabinoids and coca alkaloids. ये जो ड्रग्स है, ठीक है, ये कॉमनली जो है ये कैसे हो गया बेटा, अब्यूज है। ओके, अब यहाँ पे ये जो ड्रग्स है जनरली ये जो ऑब्टेन होते हैं, तो ड्रग्स जो है ऑब्टेन होते हैं flowering part of the plant, ठीक है, फ्लावरिंग प्लांट जो होते हैं वहां से ड्रग्स ऑब्टेन हो रहे हैं। कुछ ड्रग्स ऐसे बेटा जो कि सम फंजाई जो है वहां से भी ऑब्टेन होते हैं। तो अब यहाँ पे फंगस जो बेटा ये एनसीईआरटी ने नहीं दिया है, आप याद रखोगे एलएसडी जो है, लाइसर्जिक एसिड जो है एलएसडी एक स्पेशल फंगस है जिससे ऑब्टेन होता है, जिसका नाम है स्क्लेरोटी, स्क्लेरोसिया, इरगेट फंगस कहते हैं इसे, या फिर क्लेविसेप।
परप्यूरिया। ओके, इससे एलएसडी जो है ये क्या होता है बेटा, ऑब्टेन होता है। ठीक, अभी यहाँ पे अब थ्री कैटेगरीज जो है ड्रग की, ओपियोइड्स, ठीक है, क्या है बेटा, ओपियोइड्स, कैनाबिनोइड्स और कोका एल्केलॉइड्स, इनके बारे में हम लोग थोड़ा सा स्टडी कर लेते हैं। ओके, तो फर्स्टली हम लोग जो देखेंगे, क्या देखेंगे बेटा, ओपियोइड्स जो है इस ड्रग का स्टडी हम करते हैं। तो ओपियोइड्स की यदि हम बात करें तो पहली चीज तो बेटा सबसे पहले ये जो ड्रग्स है, ठीक है, ये बाइंड करता है। कहाँ पे बाइंड करता है बेटा ये? ये एक स्पेसिफिक रिसेप्टर जो होता है जिसको कहते हैं ओपियोइड रिसेप्टर्स, जो कहाँ पर प्रेजेंट होता है, ये हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम या फिर गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट जो है, यहाँ पे एक रिसेप्टर प्रेजेंट होता है जिसे क्या कहते हैं बेटा, ओपियोइड रिसेप्टर, वहां पे जाके बाइंड करता है। अब बाइंड करने के साथ ही साथ वहां पे इसका अपना एक्शंस दिखाएगा। तो इसमें इसका एक एग्जांपल देखे बेटा, तो हेरोइन आपने नाम सुने होंगे, देखो एक हीरोइन होता है, एक हेरोइन होता है, ठीक है। तो हेरोइन जो बेटा ये ड्रग्स हैं जिसको कॉमनली स्मैक कहते हैं। केमिकली इसका नेम देखे बेटा तो डाई एसिटिल मॉर्फिन केमिकल नेम है। टेस्ट में ये जो है बेटा बिटर होता है, क्रिस्टलाइन कंपाउंड है, ऑर्डरलेस होता है और व्हाइट कलर का होता है। ओके, कैसा होता है बेटा, व्हाइट कलर का होता है। तो आपको ये याद रखना है, ओपियोइड रिसेप्टर पे बाइंड करता है, सीएनएस पे और गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट पे अफेक्ट करेगा। स्मैक कहते हैं इसे, केमिकली डाइएसिटिल मॉर्फिन, जो कि व्हाइट, ऑर्डरलेस, बिटर और क्रिस्टलाइन कंपाउंड है। ओके, साथ ही साथ यहाँ पे ये कैसे हमें मिलेगा, तो ये जो ऑब्टेन होता है बेटा एसिटिलेशन ऑफ मॉर्फिन, मॉर्फिन का नाम सुने होंगे आपने। मॉर्फिन का जब एसिटिलेशन होगा तब जाके ओपियोइड जो है हमें मिलता है। तो मॉर्फिन कहाँ से मिलेगा बेटा, तो मॉर्फिन जो ऑब्टेन होता है ये extract from the latex of poppy plant बोलते हैं इसे, पेपेवर सोमनीफेरम। ये जो प्लांट है इस प्लांट का ये साइंटिफिक नेम है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये आप लोगों को याद रखना है। क्या नेम है बेटा, पेपेवर सोमनीफेरम, ठीक है। या फिर पॉपी प्लांट का जो लेटेक्स होता है उससे मॉर्फिन मिलेगा और मॉर्फिन का जब एसिटिलेशन किया जाएगा तब ओपियोइड ड्रग्स हमको ऑब्टेन होगा। ओके, और इसे स्मैक भी कहते हैं और केमिकली इसका नेम जो है डाई एसिटिल मॉर्फिन। मींस यदि आप लोगों के लिए बेटा ये वाला जो पैराग्राफ यदि कहा जाए तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
ओके, भूलोगे नहीं। और इसी पैराग्राफ के साथ ही साथ बेटा ये जो डायग्राम जो नेक्स्ट स्लाइड में मैं आप लोगों को बता रहा हूं वो भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब इसको जो है इस ड्रग को कैसे लिया जाता है, तो बेटा ये जो ड्रग है जनरली यदि देखा जाए तो बेटा ये जो है स्नोर्टिंग, स्नोर्टिंग मतलब हाथ पे रख के एकदम नोज से जो खींचते हैं ना, तो उसे स्नोर्टिंग कहते हैं, या फिर इंजेक्शंस जो है इसके थ्रू इस ड्रग को लिया जाता है। और ये जो है बेटा डिप्रेसेंट है जो कि स्लो डाउन करता है हमारे बॉडी के फंक्शंस को। ओके, तो ये आप लोगों को याद रखना है। ये हो गए इसके फंक्शंस, ओपिऑइड का रोल क्या है ये हमने देखे। ओके, अब ओपिऑइड जो है जिसमें बेटा ये जो केमिकल स्ट्रक्चर है, ठीक, ऐसा केमिकल स्ट्रक्चर बनाने के लिए नहीं कहा जाएगा आपको, लेकिन फिर भी बेटा ये जो केमिकल स्ट्रक्चर है ड्रॉ करके प्रैक्टिस करना, कहाँ पे सी एच थ्री ग्रुप है, किस तरह से स्ट्रक्चर दिख रहा है, कहाँ पे हाइड्रोक्सिल ग्रुप है, कहाँ पे ठीक है ऑक्सी ग्रुप है, ये सारी चीजें आपको याद करना है, क्योंकि एग्जाम में बेटा एज इट इज डायग्राम दिया जाएगा और पहचानने के लिए कहा जाएगा कि बताओ किसका स्ट्रक्चर है, तो ये केमिकल स्ट्रक्चर है। किसका केमिकल स्ट्रक्चर है बेटा? ये मॉर्फिन का। ठीक है, हाँ, जिसे प्रॉब्लम आ रही है बेटा रिज्वाइन कर सकते हो, मैं मीटिंग को अनलॉक कर देता हूँ आप लोगों के लिए। ओके, ठीक। तो बेटा ये जो है मॉर्फिन जो है, क्या चीज, मॉर्फिन का जो केमिकल स्ट्रक्चर है ये आप लोगों को याद रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ओके, इसी के साथ साथ बेटा अगेन ये जो है बेटा एग्जाम में ये डायग्राम भी पूछा जाता है कि ये डायग्राम जो है ये किसका डायग्राम है बेटा, तो ये एक प्लांट है बेटा, पॉपी प्लांट, जैसे कि थोड़ी देर पहले बताया था मैंने आपको। तो ये जो प्लांट है इस प्लांट के फ्लावरिंग प्लांट है ये या फिर ये, आपने देखे होंगे बेटा अफीम का जो प्लांट है यहाँ पे इस तरह से इसको चीरा लगा देते हैं इस तरह से, तो इससे मिल्क जो है वो निकलता है बाहर, उसके एक्सट्रैक्ट से बेटा ओपिऑइड जो है वो ऑब्टेन किया जाता है। ठीक, ड्रग के एडवांटेज बेटा medicinal use, but maximum student क्या कर रहे हैं, मैक्सिमम स्टूडेंट उसका गलत फायदा उठा रहे हैं, स्टूडेंट ही नहीं मैक्सिमम पर्सन। ये ड्रग्स जो होते हैं बेटा हाईली एडिक्टिव है। एडिक्टिव मतलब एक बार खाने पीने के बाद ना ऐसा लगता है कि और लो, क्योंकि एनर्जेटिक इफेक्ट देते हैं, ठीक है, गुड फील कराते हैं। तो एक बार लिया, फिर और मन किया, फिर लिया, फिर आदत हो जाती है, हैबिचुअल हो जाता है पर्सन। तो जनरली बेटा ये जितने भी ड्रग्स है इनके बेटा मेडिसिनल यूज है, बट मैक्सिमम जगह पे इसका मिस यूज किया जा रहा है। ओके, तो ये जो है ये ड्रग के हमने बेटा फर्स्ट ओपियोइड्स हमने देखे, अभी हम देखेंगे कैनाबिनॉइड्स। अब कैनाबिनॉइड्स की यदि हम बात करें तो कैनाबिनॉइड्स जो है, ये जो ड्रग है बेटा, ये मतलब वैसे देखा जाए तो ये ग्रुप ऑफ केमिकल्स, ठीक है, एक सिंगल जो है ये नहीं कह सकते कि कैनाबिनॉइड्स एक ड्रग है, ये बहुत सारे केमिकल से मिलके बना हुआ है। और ये एक प्लांट जिसका नाम है कैनाबिनिस सेटाइवा, उससे ये ऑब्टेन होता है, ठीक है। और ये कहाँ पे जाके बाइंड करता है बेटा, हमारे जो ब्रेन जो होता है वहां पे जो रिसेप्टर्स प्रेजेंट होते हैं वहां पे जाके ड्रग्स जो है ये अफेक्ट करता है, मतलब साइट ऑफ एक्शन हम कह सकते हैं। तो साइट ऑफ एक्शन जो है जनरली ब्रेन। तो नेचुरल कैनाबिनॉइड्स जो है ये कहां से ऑब्टेन होगा बेटा, इन्फ्लोरोसेंस ऑफ प्लांट। कौन सा प्लांट, थोड़ी देर पहले बताया था मैंने, कौन सा था बेटा, कैनाबिस सैटाइवा प्लांट जो है, इस प्लांट से क्या होगा, ऑब्टेन होगा। ओके, फिर इसके बाद ये जो फ्लावर है, तो फ्लावर अब कहां कहां से ऑब्टेन होता है, तो देखो फ्लावर टॉप्स है, उसकी लीव्स हो गई, फिर रेजिन्स जो है कैनाबिनस प्लांट वहां से ऑब्टेन हो जाएगा, ठीक है। साथ ही साथ कॉम्बिनेशन आपकी क्या क्या है, मेरेजुआना, हसीस, चरस, गांजा, ये मार्केट में मिलते हैं बेटा, आपने देखे होंगे, ठीक है। तो ये जो है बेटा इनहेलेशन और ओरल इंजेक्शन दोनों तरीके से इस ड्रग को लिया जाता है। तो ये जो है ये क्या है बेटा, कैनाबिनॉइड्स। क्या है ये, ग्रुप ऑफ केमिकल्स, जिसमें क्या आ रहा है बेटा, ये जो है मेरिजुआना, हसीस, चरस, गांजा, ठीक है, ये ड्रग्स आते हैं। क्लियर हुआ बेटा सभी लोगों को ये वाला पार्ट? सिंपल है, डायरेक्टली ये वाला पार्ट जो है बेटा, मींस ये जो स्लाइड दिखाई दे रही है आप लोगों को, ये स्लाइड भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछते हैं। और डायरेक्टली इसका जो इफेक्ट है बेटा, हमारा कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम जो है वहां पे अफेक्ट करता है, ठीक है। तो ये जो है ये क्या हो गया बेटा, कैनाबिनॉइड्स, जिसका हम लोगों ने एक्शंस देखे, ठीक है। बताने के लिए बेटा इसमें और भी कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन है, बट थोड़ा सा वो ज्यादा डिटेल में चले जाएंगे, इस पे उतने ज्यादा डेप्थली क्वेश्चन नहीं पूछा जाता। नहीं तो यहाँ पे मैं आप लोगों को इनके सिम्टम्स क्या होते हैं, इनके फीचर्स क्या है, इनके प्रॉपर्टीज क्या है, वो भी यदि बताऊंगा तो फालतू में लेक्चर लेंदी हो जाएगा, और जो जरूरी नहीं है वो पढ़ के कोई फायदा नहीं। नॉलेज बेसिस पे आपको चाहिए तो आप मुझसे पर्सनली ये सारी चीजें पूछ सकते हो, ठीक है। जैसे बाकी हर किसी को तो मैं बताता ही हूँ, आप लोग भी बेटा पर्सनली ये सारा कुछ मुझसे शेयर कर सकते हो। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट इसमें आते हैं अभी हम लोग। कैनाबिनॉइड्स का हम लोगों ने पार्ट्स देखे। अब यहाँ पे देखिए बेटा, ये जो पिक्चर्स आपको दिखाई दे रही है, ठीक है, ये कैनाबिनॉइड्स मॉलिक्यूल का स्ट्रक्चर है और ये प्लांट है। दोनों भी क्वेश्चंस बेटा एग्जाम में पूछे जाते हैं, आप लोगों को दोनों भी याद रखना है। क्या चीज बेटा, एक तो ये डायग्राम याद कर लो और इस डायग्राम के साथ ही साथ ही जो केमिकल स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है ये भी याद रखो, आपको पहचानना पड़ेगा ये केमिकल स्ट्रक्चर जो है ये किसका है। या फिर आपको क्वेश्चन एग्जाम में इस तरह भी दिया जा सकता है कि कैनाबिनॉइड मॉलिक्यूल कौन सा है और तीन चार डायग्राम या केमिकल फॉर्मूले दिए जा सकते हैं और आपको बताना पड़ेगा। दोनों तरीके से क्वेश्चंस जो है एग्जाम में आ सकते हैं। ओके, चलो क्लियर हुआ। नेक्स्ट इस पे आते हैं और नेक्स्ट हमारा जो पार्ट है जो हमें देखना है वो क्या है बेटा, coca alkaloids. Okay, once again network का इश्यू दिख रहा है मुझे, आवाज आ रहा है क्या सभी लोगों को? देखो एक बार रिस्पॉन्स करो, यहाँ तक क्लियर है क्या बेटा? यस नो, आगे बढ़े, रिस्पॉन्स करेंगे सभी लोग जल्दी जल्दी ताकि हम आगे का पोर्शन देख सकते हैं। दिव्या, रुतिका, निकिता, साइली, कामिनी, यस सर, चलो ठीक है, क्लियर है सभी के। ओके, तो चलो आगे कंटिन्यू करते हैं बेटा हम लोग। तो अभी हम लोग नेक्स्ट जो ड्रग्स है जो हम देख रहे हैं वो है एल्केलॉइड्स, कोकेन कहते हैं जिसे, या फिर coca alkaloids. It is also, यदि हम देखें तो ये कोका एल्केलॉइड्स जो है ये कहाँ से ऑब्टेन होता है? तो कोका एल्केलॉइड्स जो है बेटा ये ऑब्टेन होता है एरिथ्रोजाइलम कोका प्लांट। कौन सा प्लांट है बेटा? एरिथ्रोजाइलम कोका प्लांट, जो नेटिव है कहाँ का बेटा? साउथ अमेरिका का। इस प्लांट से कोका एल्केलॉइड या फिर कोकेन जो है ये हमें मिलता है। फिर इसके बाद ये इंटरफेयर जो करता है वो कहाँ पे इंटरफेयर करेगा बेटा? न्यूरोट्रांसमीटर डोपामाइन के साथ। डोपामाइन क्या है बेटा? न्यूरोट्रांसमीटर है, ठीक है। इसके साथ क्या करेगा? ये इंटरफेयर करेगा। इंटरफेयर करने के बाद साथ ही साथ यदि हम देखें तो ये डायरेक्टली हमारे जो नर्वस सिस्टम है उसे अफेक्ट करता है। कोकेन जो है इसे कॉमनली जो है बेटा कोक या फिर क्रैक कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा? कोक एंड क्रैक। तो ये भी आप लोगों को याद रखना है। क्या चीज याद रखना बेटा? नेम, ठीक है। कोक भी कहते हैं इसे, क्रैक भी कहते हैं, कोका एल्केलॉइड्स भी कहते हैं और कोकेन भी कहते हैं। कहां से ऑब्टेन होता है बेटा? तो प्लांट जो है एरिथ्रोजाइलम कोका प्लांट, इस प्लांट से कोका एल्केलॉइड्स जो है वो क्या होगा बेटा? ऑब्टेन होगा। तो ये पार्ट आपको याद रखना है जो इंटरफेयर करता है न्यूरोट्रांसमीटर डोपामाइन के साथ, ठीक है। जो कि ये भी कैसा है बेटा? स्नोर्टेड ड्रग है। ओके, कैसा है ये? स्नोर्टेड है।
ओके, इसी के साथ साथ नेक्स्ट, अब जैसे कि यहाँ पे आप लोग जो देख रहे हो क्या चीज बेटा, जैसे कि मैंने ऑलरेडी आपको पहले ही एक्सप्लेन किया कि ये हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम जो है डायरेक्टली यहाँ पे अफेक्ट करेगा, जिसकी वजह से बेटा प्रोड्यूस करता है। क्या प्रोड्यूस करता है बेटा? सेंस, या फिर इसे क्या कहते हैं, यूफोरिया। यूफोरिया मतलब आपने देखे होंगे कई लोग जो खर्रा खाते हैं, है ना, जो काम करने वाले वर्कर्स लोग जो रहते हैं वो खर्रा खा के काम करते हैं, मतलब उनको ना वो खाते ही एक इंक्रीज होती है उनकी एनर्जी, उनके बॉडी में ना एनर्जेटिक फील होता है। तो एज इट इज बेटा ये जो कोका एल्केलॉइड्स जो है बेटा, ये क्या होता है बेटा, ये यूफोरिया, यूफोरिया मतलब इंक्रीज द एनर्जी, ठीक है। एक्सेसिव डोज रहा तो एक्सेसिव डोज बेटा ये हेलुसिनेशन कॉज करता है। अब क्वेश्चन ये है हेलुसिनेशन क्या होता है? तो हेलुसिनेशन मीन्स क्या होता है बेटा, जो सेंसिंग होता है हमारा नर्वस सिस्टम पे सेंसेशन जो देता है, ठीक है, तो जिसकी वजह से ब्लॉक भी कर सकता है हमारे सिस्टम को। तो इस तरह से बेटा ये इफेक्ट जो है यहाँ पे देखने को मिलेंगे, जो कि किसमें आते हैं बेटा, कोका एल्केलॉइड्स की वजह से होते हैं। क्लियर हुआ बेटा ये वाला स्लाइड? ये स्लाइड भी बेटा आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं कुछ भी एक्स्ट्रा का ऐसा पार्ट मैं आप लोगों का यहाँ पे नहीं ले रहा हूँ जो आप लोगों को कॉम्प्लिकेटेड रहे, क्योंकि बेटा ये इतने ड्रग के नाम ही आपने याद कर लिए तो इतना ही आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। समझ गए? इतना ही पढ़ना बेटा, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं चाहिए, ठीक है। यदि किसी को पढ़ना है तो आप मुझसे अलग से क्लास ले सकते हो, आप लोगों को मैं एक्सप्लेन कर दूंगा। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। तो अब देखिए बेटा यहाँ पे हम लोगों ने क्या चीज, कोका एल्केलॉइड्स एंड कोकेन जो है क्या होता है ये हमने देखे, इसका प्रॉपर्टीज जो है हेलुसिनोजेनिक प्रॉपर्टी हमने देखी। इसी के अलावा बेटा एट्रोपा बेलाडोना, बेलाडोना जो है, धतूरा जो है, धतूरा तो आपने देखे होंगे बेटा, ठीक है, हमारे एरिया में तो होता है एट्रोपा बेलाडोना। इनमें भी जो प्रॉपर्टी होती है बेटा हेलु क्या है, हेलुसिनोजेनिक प्रॉपर्टीज जो है इसमें भी देखने को मिलती है। ओके, साथ ही साथ कैनाबिनॉइड्स जो है बेटा, ये भी जो स्पोर्ट्स पर्सन है, कई स्पोर्ट्स पर्सन जो होते हैं ना, जैसे क्रिकेट खेल रहे हैं, तो वो लोग भी क्या करते हैं बेटा, डायरेक्टली इस ड्रग का यूज करते हैं। कुछ ड्रग्स बेटा जैसे कि बारबिटूरेट्स आप देख रहे हो, एम्फेटामाइंस देख रहे हो, ठीक है, बारबिटूरेट्स हो गया, एम्फेटामाइंस हो गया, बेंजोडाइएजेपाइंस हो गया, ये सिमिलर ड्रग है बेटा। ये इनका यूज नॉर्मली तो बेटा मेडिसिन की तरह होता है, बट बेटा ये इसका यूज जैसे मेंटल इलनेस हो गई, डिप्रेशन हो गया, ठीक है, फिर आइनोसोमिया हो गया, ठीक है, मेंटल डिसऑर्डर है बेटा ये, ठीक है, तो उसके लिए जनरली इसका यूज किया जाता है, ठीक है। साथ ही साथ जैसे सर्जरी हो गई, ठीक है, तो सर्जरी के टाइम पे मॉर्फिन का यूज करते हैं, और मॉर्फिन की यदि हम बात करें तो बेटा वो पेन किलर है, मॉर्फिन जो होता है ये कैसा है बेटा, पेन किलर है, ठीक है, और बहुत ही ज्यादा यूजफुल होता है किस टाइम पे, सर्जरी के टाइम पे। लेकिन अब मॉर्फिन बहुत ही इफेक्टिव है, सेडेटिव है, पेन किलर है, सैडनेस को भी दूर करता है, ठीक है, लेकिन उसके अलावा फिर भी क्या है, पर्सन इसका गलत यूज करना चालू कर देते हैं। ओके, समझ में आ गया। हेलुसिनोजेंस क्या होते हैं, तो जैसे थोड़ी देर पहले मैंने बताया बेटा, हेलुसिनोजेंस, हेलुसिनोजेंस जो है क्या कह सकते हैं बेटा हम लोग यहाँ पे, हेलुसिनोजेंस जैसे कि जो माइंड एक्सपेंडिंग ड्रग है, मीन्स ये एल्केलॉइड्स है जो कॉज करता है डे ड्रीमिंग। साथ ही साथ यदि हम देखें तो एलएसडी, जैसे मैंने बताया था लाइसर्जिक एसिड, ओके, और लाइसर्जिक एसिड के साथ ही साथ कैनाबिनॉइड्स जो है ये कैसे है, हेलुसिनोजेनिक सब्सटेंस है। इसमें एट्रोपा बेलाडोना और धतूरा जो है इसकी कुछ स्पीसीज जिसमें क्या होती है बेटा, हेलुसिनोजेनिक प्रॉपर्टीज होती है। अब हेलुसिनोजेनिक प्रॉपर्टीज जो होती है तो हेलुसिनोजेंस जो देखे बेटा तो क्या करता है बेटा, ये एक परसेप्शंस जो ऑब्जेक्ट जो होता है, ठीक है, उस पे अफेक्ट करता है, जिसके वजह से नर्वस सिस्टम में जनरली डिसऑर्डर जो है देखने को मिलेगा। कुछ ड्रग्स बेटा देखो क्या दिए यहाँ पे, barbiturates, okay, amphetamines, benzodiazepines, lysergic acid diethylamide, LSD बोलते जिसे, ठीक है, ये डेरिवेटिव है किसके बेटा, कैनाबिस सटाइवा के, जिसका यूज जो है मेडिसिन की तरह होता है और साथ ही साथ पेशेंट को किस तरह से हेल्प करते हैं बेटा, insomnia, insomnia means mental disorder और डिप्रेशन को दूर करने के लिए बेटा ये कुछ ड्रग्स है जिनका यूज किया जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये, आप लोग ये सारा पार्ट याद रखोगे, समझ गए। ये जितने भी स्टार्स बना रहा हूं मैं, आपको याद रखना है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है जो आप लोगों को एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं अभी हम लोग। तो इसमें बेटा हम लोगों ने हेलुसिनोजेनिक प्रॉपर्टीज हमने देखे, ठीक है। अब हेलुसिनोजेनिक प्रॉपर्टीज जो है, इसके बाद नेक्स्ट जो है बेटा, जैसे कि ड्रग एडिक्शंस हम लोग जो देख रहे हैं, ड्रग एब्यूजेस जो देख रहे हैं, तो कुछ प्लांट जिसके फ्रूट्स और सीड्स जो है बेटा उसमें भी हेलुसिनोजेनिक प्रॉपर्टीज जो है वो देखने को मिलती है, ठीक है। अब हेलुसिनोजेनिक प्रॉपर्टीज यदि हम देखें तो यहाँ पे जिसका यूज हम मेडिसिन्स में या फिर डिफरेंट क्या है हमारा जो रिलीजियस सेरेमनीज होता है वहाँ पे यूज करते हैं, ठीक है। पर्पस जो है बेटा एक तो मेडिसिनल यूज के अलावा, ठीक है, फिजिकल, फिजियोलॉजिकल और साइकोलॉजिकल फंक्शंस जो है उसमें भी ड्रग का यूज होता है, इसलिए आज के टाइम पे ड्रग्स जो क्या हो जा रहे हैं, अब्यूज हो जा रहे हैं। ओके, तो यहाँ तक के तो बेटा कुछ ड्रग्स थे, बट इसके अलावा टोबैको स्मोक आपने देखे होंगे, ठीक है, टोबैको स्मोक इसका भी जो है बहुत ज्यादा यूज है स्मोकिंग का और टोबैको जो है, ठीक है। तो यहाँ पे अब देखिए स्मोकिंग जो है ये इसका भी एक हार्ड ड्रग्स में यूज होता है। टोबैको जो है इसका भी यदि हम यूज देखें तो 400 ईयर पहले से ही टोबैको का जो है जनरली यूज किया जा रहा है, ठीक है। स्मोक, चीविंग, ये यूज जो है एज अ स्नफ, ठीक है, पाउडर के फॉर्म में जो है बेटा टोबैको जो है इसका यूज किया जा रहा है। Large number of chemical substance किसमें, टोबैको में प्रेजेंट होता है, जिसमें से आप वैसे तो जानते हो बेटा क्या क्या होता है, ये याद रखना। निकोटीन इसमें प्रेजेंट होता है जो कि क्या है, एक एल्केलॉइड्स। और निकोटीन का रोल क्या बेटा, निकोटीन जो है स्टिमुलेट करता है, किस चीज को स्टिमुलेट करता है बेटा, हमारे एड्रेनल ग्लैंड को। और एड्रेनल ग्लैंड का स्टडी तो हमने की ही है। एड्रेनल ग्लैंड क्या करता है बेटा, एड्रेनल ग्लैंड जो है डायरेक्टली हमारे एड्रेनलिन और नॉन एड्रेनलिन हार्मोन को सिक्रेट करता है, ब्लड में आएगा हमारे ब्लड सर्कुलेशन की हेल्प से, ठीक है, आगे बढ़ेगा, जिससे ब्लड प्रेशर और हार्ट रेट जो है वो क्या होगा बेटा, इंक्रीज हो जाता है। किसकी वजह से होता है, तो सिगरेट स्मोकिंग और इस टोबैको इसमें है, और डायरेक्ट कई लोग चिविंग जो कर रहे हैं बेटा टोबैको को, उसकी वजह से भी यहाँ पे ये कंडीशंस जो है देखने को मिलेगी। ये जितना पार्ट मैं आप लोगों को बता रहा हूँ बेटा, ये वाला ये भी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। ओके, क्लियर हुआ बेटा? किसी को कुछ पूछना है इसमें? यूज ऐसा स्नफ मीन्स पाउडर के फॉर्म में बेटा तंबाकू का जो यूज हो रहा है। ओके, चलो आगे देखते हैं बेटा, नेक्स्ट आगे। ओके, क्लियर है सभी का? कुछ चैट आ रहे हैं और ठीक है, क्लियर। चलो आगे बढ़ते हैं बेटा। तो यहाँ पे हम लोगों ने क्या क्या देख लिया बेटा अभी हम लोगों ने, यहाँ पे अभी हम लोगों ने स्मोकिंग जो है और टोबैको जो है इसका यूज देखे, जिसमें निकोटीन प्रेजेंट है, एड्रेनल ग्लैंड को स्टिमुलेट कर रहा है, एड्रेनलिन सिक्रेट कर रहा है। बट स्मोकिंग जो है बेटा इसके साइड इफेक्ट देखे यदि हम, तो ये जो है बेटा अफेक्ट करता है, मींस इसकी वजह से क्या होगा, पहली चीज तो एसोसिएटेड है किससे, कैंसर लंग्स में, यूरिनरी ब्लैडर जो है, थ्रोट इन्फेक्शंस, ब्रोंकाइटिस, एम्फीसीमा, सीएडी हम लोगों ने पढ़े बेटा, कोरोनरी हार्ट डिसीज या फिर गैस्ट्रिक अल्सर जो है, ये प्रॉब्लम भी जो है देखने को मिलेगा। किसकी वजह से बेटा, स्मोकिंग की वजह से। ओके, क्लियर है बेटा? हाँ, आवाज ब्रेक हुआ होगा बेटा। हेलो, अभी देखो, नहीं बेटा, no need to rejoin Gamini, मेरे पास से नेटवर्क का इशू आया था, ठीक है। अभी देखो, अभी क्लियर होगा, चेक करो एक बार, voice is clear, otherwise you can rejoin now. Clear है? ओके, रुतिका क्लियर, मृणाली क्लियर है, Aman yes sir, Aniket yes sir. देखो बेटा, अभी किसी का कुछ प्रॉब्लम होगा इस टाइम पे, क्योंकि बाकी लोगों का रिस्पॉन्स पॉजिटिव आ रहा है, जिसके पास वॉइस का प्रॉब्लम है आप रिज्वाइन कर सकते हो, अनलॉक है मीटिंग, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, तो स्मोकिंग जो है किस चीज से एसोसिएटेड है, ये हम लोगों ने स्टडी की है, लंग्स में कैंसर हो रहा है, ठीक है, ब्रोंकाइटिस हम लोगों ने स्टडी किए हैं, एम्फीसीमा लंग्स डिसऑर्डर है, सीएडी हम लोगों ने स्टडी की है बेटा पहले ही। ओके, जिसे भी नहीं मालूम ये डिसीज आप लोग मुझसे पूछ सकते हो क्या होता है। ब्रोंकाइटिस मीन्स ब्रोंकाइटिस जो है इन्फ्लामेशन हो जाता है, एम्फीसीमा बेटा लंग्स डिसऑर्डर है ये भी, ठीक है। ये generally alveoli of the lungs जो होता है वहां पे सरफेस एरिया रेड्यूस हो जाता है, जिसकी वजह से ब्रीथिंग में प्रॉब्लम होगा। कोरोनरी आर्टरीज जो होती है बेटा वहां पे ब्लॉकेज आ जाते हैं, जिससे ब्लड का सर्कुलेशन प्रॉपर नहीं होता, ठीक है, जिससे हार्ट अटैक का भी प्रॉब्लम आ, सामने आ जाता है, जो कि CAD coronary artery coronary heart disease कहलाता है। गैस्ट्रिक अल्सर मीन्स पेट में छाले हो जाते हैं बेटा, ठीक है। तो ये जो है ये कुछ डिसीजेस है जो स्मोकिंग की वजह से होती है। टोबैको च्यूइंग जो है बेटा, इसकी वजह से यदि देखा जाए तो सबसे बड़ा रिस्क जो होता है बेटा कैंसर का होता है, जो कि ओरल कैविटी में कैंसर जो है ये देखने को मिलेंगे। ओके, किसकी वजह से होगा ये? टोबैको स्मोकिंग की वजह से होगा। फिर स्मोकिंग बेटा इसकी वजह से एक्चुअल हो क्या रहा है, तो स्मोकिंग जो है बेटा ये इंक्रीज करता है क्या चीज बेटा, कार्बन मोनोऑक्साइड कंटेंट कहाँ पे, हमारे ब्लड में। ब्लड में सीओ का कंसंट्रेशन बढ़ा तो ये रिड्यूस कर देगा किस चीज को बेटा, हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन की बाइंडिंग को। और हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के साथ जब बाइंड नहीं करेगा तो फाइनली बेटा हमारे ब्लड में ऑक्सीजन का क्या होगा, डेफिशिएंसी हो जाएगा, और डेफिशिएंसी होगा तो एनर्जी नहीं बनेगा, प्रॉब्लम आएंगी, बहुत बड़ी प्रॉब्लम आएंगी। ये भी हम लोगों ने बेटा breathing XCHANGE of gases XCHANGE हमने पढ़े हैं, कल आप लोगों का मैंने टेस्ट लिया था, रिवीजन आपका अच्छे से हो गया होगा, ठीक है। तो ये पार्ट आपको बताने का नीड नहीं है, ठीक है। ये ऊपर साइड बेटा ये जो डिसीजेस आप लोगों को जो दिखाई दे रही है, ठीक है, ये जो भी डिसीज आपको दिख रही है, ब्रोंकाइटिस, एम्फीसीमा, ये सब कल के टेस्ट में आपका रिवीजन हो चुका होगा, ठीक है। नेक्स्ट टेस्ट अभी आपका मुझे बताओ, सर्कुलेटरी सिस्टम पे टेस्ट हो गया क्या बेटा आप लोगों का?
वन बाय वन सारे टेस्ट होंगे, एनिमल किंगडम, प्लांट किंगडम सारे टेस्ट होने वाले हमारे, ठीक है। जितने एक्टिव रहोगे उतना अच्छा प्रिपरेशन आप लोगों का होगा, अदरवाइज फिर मैं कुछ नहीं कह सकता आप लोगों को। बेटा ऐसा कोई नहीं है सिगरेट जो हार्मलेस होता है, टोबैको तो सब में होता है, ठीक है बेटा। पढ़ना तो पड़ेगा कल्याणी, बाकी लोगों ने तो पढ़ लिए हैं, बहुत से लोगों का हो गया है, कई लोगों के टॉपिक क्लास में हुए हैं, कई लोगों के नहीं हुए तो उन लोगों ने सेल्फ स्टडी में किए हैं। ट्राई करो, कुछ प्रॉब्लम आता है तो मुझसे पूछो, उसके बाद टेस्ट दो, ठीक है बेटा। बाकी जब होगा तब होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं बेटा। जहाँ पे हुआ ठीक है, जहाँ पे नहीं हुआ कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। अंबाझरी ब्रांच में भी नहीं हुआ है, सदर ब्रांच में बेटा प्लांट किंगडम हो गया है क्या? रिस्पॉन्स करेंगे, क्लास हो गया बेटा, पढ़ो और टेस्ट दो, कोई प्रॉब्लम नहीं, जहाँ नहीं हुआ हो जाएगा। गैस्ट्रिक अल्सर मीन्स बेटा पेट में छाले हो जाते हैं, ओके। जो गैस्ट्रिक ग्लैंड्स है या फिर जो गैस्ट्रिक पार्ट है हमारा स्टमक वाला, वहां पे पस्ट्यूल्स आ जाते हैं, वो गैस्ट्रिक अल्सर कहलाता है। ये सब स्मोकिंग की वजह से होता है। और भी रीजन है बेटा, कॉक्सेला बर्निटी एक बैक्टीरिया है, मैंने बताया होगा शायद डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ाया था तब। अनिकेत, कौन से ब्रांच से हो बेटा आप? B four, B three, B four, okay. जितना भी होता है पहले पढ़ो फिर टेस्ट दो। मैं आपको चांस दे सकता हूँ, जिस बैच में नहीं हुआ मुझे अपने नाम मैसेज कर देना, दो दिन का टाइम दे देता हूँ आपको मैं। प्लांट किंगडम रेडी रखोगे, एनिमल किंगडम रेडी रखोगे और body fluid and circulation ready रखोगे। तीन टेस्ट है बेटा, एक एक टेस्ट आप देते जाओगे, ठीक है। जिस बैच में नहीं हुआ है वो बैच पढ़ेंगी फिर टेस्ट देंगे, जिस बैच में हो गया है वो लोग पहले टेस्ट देंगे, समझ गए। लेकिन आपकी ईमानदारी आप लोगों के साथ रहनी चाहिए। एग्जाम आपका है, सिलेक्शन आपका है, मैं सिर्फ सपोर्ट कर रहा हूँ आप लोगों को, ठीक है। एक एटमॉस्फेयर भी क्रिएट कर रहा हूँ, अच्छे क्वेश्चंस भी प्रोवाइड कर रहा हूँ। HUMAN HEALTH AND DISEASE जो है ये भी पढ़ना पड़ेगा बेटा, ओके। पढ़िए HUMAN HEALTH AND DISEASE में भी नेक्स्ट संडे आप लोगों का online test with the help of app and software होगा, तो रेडी रहेंगे। और अभी जो करंट में मैंने जो शेड्यूल बनाया उसके लिए भी आप रेडी रहोगे। बॉडी फ्लूइड एंड सर्कुलेशन कौन से बैच से हो बेटा आप? साइली बी फोर हो क्या?
Sayali Banderkar B four, okay कोई बात नहीं बेटा, सेल्फ स्टडी करो, कुछ प्रॉब्लम आता है तो मुझसे पूछो, ठीक है। अब कोरोना की वजह से थोड़ा सा प्रॉब्लम आया, नहीं तो ये सारी चीज़ें पहले ही हो जाती थी आप लोगों की। ओके, मैं तो बैठा हूँ, आप कभी भी क्वेश्चंस कीजिए, ट्राई कीजिए बेटा, ठीक है। आपने वैसे भी आत्मनिर्भर भारत, ठीक है, तो हमको भी सेल्फ डिपेंडेंट बनना ही है। ओके, सारी चीजें हो जाएगी बेटा लेक्चर में, बट अभी फिलहाल आप लोग प्रैक्टिस कीजिए, सेल्फ स्टडी कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए जितना हो सकता है आपके खुद से। चलो ठीक, और किसी के कुछ क्वेश्चंस बेटा? वॉइस ब्रेक हो रहा है क्या अभी भी? चेक करो अभी फिर से, फिर से देखो वॉइस। जब से क्या है बारिश चालू हुई थोड़ा सा नेटवर्क का पता नहीं क्या प्रॉब्लम आ गया है, पहले से ही चल रहा था। नाउ क्लियर, अभी क्लियर है, चलो ठीक है। ओके, ज़्यादा यदि प्रॉब्लम रही तो सारे लेक्चर यूट्यूब पे बना के डालना पड़ेगा, लेकिन वो फिर यूट्यूब पे देखने में मज़ा नहीं आएगा। LIVE CLASS में एक इंटरेक्शन होता है बेटा और सही तरह से स्टडी होती है, बट कई लोगों को इसके एडवांटेज नहीं समझ में आए। ओके, आज बहुत से लोग क्लास लीव कर दिए हैं, चलो कोई बात नहीं, कंटिन्यू करते हैं, आगे बढ़ते हैं अभी हम लोग। तो यहाँ पे जैसे कि हम लोगों ने बेटा ड्रग्स और उसके इफेक्ट्स हम लोगों ने देखे हैं। चलो तो यहाँ पे देखिए बेटा, अब जैसे ये सारी चीज तो आपको मालूम होगा, कोई भी पर्सन यदि सिगरेट खरीद रहा है बेटा तो वहाँ पे इंफॉर्मेशन और वार्निंग तो दी जाती है, ठीक है, कि ये सारी चीजें जो है हेल्थ के लिए क्या बेटा इंजरियस है, ठीक। तो ये सारी चीजें बताने की तो नीड नहीं है। ओके, स्मोकिंग और चीविंग टोबैको जो है वो क्या होता है बेटा, हमारे हेल्थ के लिए डेंजरस है। और आज के टाइम पे यदि देखा जाए तो उसके कुछ मेडिसिनल यूजेस लिए उसको बैन नहीं कर सकते, बट ये यदि प्रॉपर काउंसलिंग बहुत ज़रूरी है, जिसकी हेल्प से बेटा लोगों की जो गलत आदत है उसको सुधारा जा सकता है। नेक्स्ट पार्ट अभी हमें यहाँ पे जो स्टडी करना है वो है एडोलसेंस। ये तो आप बहुत अच्छी तरह से जानते हो एडोलसेंस क्या होता है। एडोलसेंस को सिंपल टर्म में हम समझे तो एक पर्सन जो कि सेक्सुअल मैच्योरिटी को अटेन करता है, ठीक है, ऐसा एज जिसमें एक बच्चा जो है उसका ट्रांजिशन पीरियड होता है, मीन चाइल्डहुड जो है वो एडल्टहुड में क्या हो रहा है बेटा कन्वर्ट। ट्रांजिशन पीरियड जो कि 18 ईयर के बीच का, 13 टू 18 ईयर के बीच का जो स्टेज होता है उसमें आता है। तो देखिए बेटा यहाँ पे जैसे कि आप देख रहे हो, पहली चीज तो beginning with the appearance of secondary sexual characters, एक पीरियड 12 टू 18 इयर्स एज, ठीक है, जो कि एडोलसेंस पीरियड कहलाता है। ओके, फिर इसमें यदि हम देखें वॉइस का फिर से प्रॉब्लम आ गया था। ओके देखिए बेटा यहाँ पे अभी क्लियर है क्या? देखो, हेलो जल्दी बताओ। हाँ देखिए एडोलसेंस बता रहा हूं बेटा मैं। Adolescence mean appearance of secondary sexual characters. एक एज, एक पीरियड जो कि 12 से लेके 18 ईयर की एज का होता है, जो कि एडोलसेंस पीरियड कहलाता है। इस पीरियड में पर्सन जो है सेक्सुअल मैच्योरिटी को अटेन कर रहा है बेटा। इसी टाइम पे मींस यहाँ पे एडोलसेंस मींस बोथ, एक पीरियड भी कह सकते हैं और एक प्रोसेस भी कह सकते हैं। ड्यूरिंग एक चाइल्ड जो बेटा मैच्योर हो रहा है, उसका एटीट्यूड, उसका बिहेवियर, वो सारी चीजें जो है बेटा चेंज होगा और वो सोसाइटी में अपना पार्टिसिपेशन जो है देने के लिए तैयार रहेगा, ठीक है। और आज ये एक एज ऐसी होती है जिसमें आज के बच्चे को जिस काम को करने के लिए मना किया जाए वही काम करेगा, समझे। तो यहाँ पे बेटा इस एज में कई लोग जो है, जैसे आप लोगों का भी एज यही चल रहा है, ठीक है, इसमें यदि सही काउंसलिंग, सही एजुकेशन दिया जाए तो पर्सन जो है बहुत सही कैरियर बनाएगा, और यदि उसको गलत आदत लग गई या फिर जैसी संगति यदि रही तो उसको प्रॉब्लम भी हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ बायोलॉजिकल और बिहेवियरल चेंजेस जो है पर्सन में देखने को मिलेंगे, ठीक है। एडोलसेंस के कैरेक्टरिस्टिक्स यदि हम देखते हैं तो कैरेक्टरिस्टिक्स जो है एडोलसेंस का जो है, जिसमें पहली चीज तो फिजिकल और फिजियोलॉजिकल चेंजेस जो है आएंगे, जिसमें हाइट का इंक्रीज होना, वेट जो है ये भी बढ़ता है, ठीक है, रिडक्शन इन फैट, मसल्स का डेवलपमेंट होता है, ग्लैंड्स का सिक्रेशन बढ़ जाता है, और सेक्सुअल कैरेक्टर्स जो है बेटा वो भी इस एज में आकर डेवलप हो जाते हैं, ठीक है। तो इसका और भी डिटेल वाला पार्ट जो है वो हम फाइनली नेक्स्ट लेक्चर में ही देखेंगे, ठीक। फिलहाल आगे के कुछ क्वेश्चंस हैं आप लोगों के लिए HUMAN HEALTH AND DISEASE को लेकर के, वो हम लोग एक बार देख लेते हैं ताकि आप लोगों को थोड़ा सा एक रिवीजन जो है वो भी हो जाए, जिसकी हेल्प से आपका प्रैक्टिस में आपको एक आइडिया मिलेगा कि हमारा जो स्टडी हुआ है वो कैसा हुआ है और कैसा चल रहा है, ठीक है बेटा। चलो तो अभी मुझे आप लोग बताओगे, जो क्वेश्चंस मैं पूछूंगा वही क्वेश्चंस का आंसर देना है बेटा, ठीक है। जल्दी जल्दी आप लोगों को आंसर्स देना है, समझ गए। तो क्वेश्चंस नंबर जो है वो अलग से अलग आपको कुछ भी मिलेंगे, ठीक है, नंबर पे नहीं जाना है, ठीक है। जब मैं क्वेश्चन पूछूंगा तब आप उस क्वेश्चन का आंसर दोगे। क्वेश्चन नंबर बेटा 50 जो है, जल्दी से आंसर करेंगे। क्वेश्चन नंबर 50 सबसे पहले जिसका आंसर आएगा उसी का नाम लूंगा मैं, ठीक है। देखते हैं कितने लोग पार्टिसिपेट कर पाते हैं और कितने लोगों के यहाँ पे नेम्स आते हैं, ठीक है। सिम्टम्स आपको दिखाई दे रहे हैं बेटा, और सिम्टम्स में आपको दिख रहा है बेटा इंटरनल ब्लीडिंग, मस्कुलर पेन और फीवर जो है और एनीमिया।
तेजस्विनी, गौरव, दिव्या, प्रगति, गुड बेटा, वेरी गुड लियांशु, सभी लोगों के आंसर है। आंसर इसका बी है, सभी लोगों ने ये आंसर दिए हैं। गुड बेटा, वेरी गुड, सभी लोगों के आंसर जो है सही है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है बेटा, करेक्ट ऑप्शंस आपको बताना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 90, इसमें क्या आएगा? Select the correct option. Question number 90 को सॉल्व करेंगे। साहिल का आंसर आया बेटा सबसे पहले, वेरी गुड साहिल, आप सही हो। देखते हैं कितने लोग आते हैं टॉप 5 में। नो तेजस्विनी, नो गौरव, मानो, कोई प्रॉब्लम नहीं बेटा, चलेगा। नो कल्याणी, नो दिव्या, दोनों दिव्या नो। सुप्रिया, साइली नो बेटा, नो लियांशु। बेटा मुझे ये बताओ, आप इतने मतलब कंफ्यूज क्यों हो रहे हो? मुझे बताओ, आईजीआई आपने पढ़े हो कहीं? नहीं। आईजीजे कहीं पढ़े हो? आईजीएच पढ़े हो कहीं? नहीं। फिर इधर भी आईजीआई आ रहा है, तो करेक्ट क्या है? आईजीएम होता है, डी होता है, ई होता है, जी होता है और ए होता है। फिर क्यों गड़बड़ जा रहे हो बेटा? क्वेश्चन नंबर 90 का answer C is the correct. Aniket का आंसर आया था दो बार। ओके, सिर्फ दो ही स्टूडेंट करेक्ट दिखे मुझे। लियांशु आप सही थे, गुड। और कौन सही था? लियांशु सेकंड टाइम सही था। चलो ओके गुड बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं अभी हम लोग, जिसका आपको आंसर देना है। जैसे कि थोड़ी देर पहले ही हम लोगों ने यहाँ पे कुछ स्टडी किए थे, और स्टडी जो किए थे बेटा, ये जो डायग्राम दिख रहा है आपको, ओके, क्वेश्चन नंबर 23 आंसर करेंगे जल्दी से क्वेश्चन नंबर 23 का। किसका है बेटा ये? ए बी सी डी में नहीं देना, नाम बताएँगे, सारे ऑप्शंस नहीं दिखाऊँगा मैं, आप ही बताइए मुझे। ओके, सभी के आंसर आए हैं। सबसे पहले साहिल नो बेटा, सुप्रिया बेटा गुड, आपका सही है। अनिकेत ओके चलेगा, बट करेक्ट आंसर चाहिए, ओपॉइड नहीं बताना बेटा। रेखा पटोड़े कौन है बेटा? बेटा आपका नाम एक बार सेंड करोगे आप। मॉर्फिन का है, ओके गुड बेटा, मॉर्फिन आएगा। नो प्रगति, कहना राइट्स नहीं बेटा इस पर ही ऐसा थोड़ी आंसर देना हमें। Morphine is the correct answer.
ओके, क्लियर हुआ? चलो आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर 142 का आंसर देना बेटा अभी आप लोगों को। क्वेश्चन नंबर 142 जल्दी से आंसर दो, 30 सेकंड में देखते कितने लोगों के आंसर आते हैं। सबसे पहले फर्स्ट 5 लोगों के नाम लूँगा मैं। गौरव नो, ईश्वरी आंसर इतना फास्ट आ गए, चलो ठीक है बेटा। क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो, क्वेश्चन पढ़ो अच्छे से। Which of the following is not a means of transmission of AIDS? Transmission of AIDS किससे नहीं होता है? क्या कर रहे हो यार? चलो कुछ लोग सही है, कुछ लोग गलत है। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है, समझना है और उसके बाद भी आंसर देना है। Sexual contact with unaffected person यदि होता है तो एड्स नहीं होगा, बाकी तीनों कंडीशन में एड्स हो रहा है। ओके, चलो देखते हैं कितने लोगों के आंसर आए हैं सही। सबसे पहले जो दिए हैं 142 जो है, सुप्रिया बेटा आप करेक्ट थे। इसके पहले बेटा मिक्स हो गया, अब नंबर आपने लिखे नहीं तो मैं समझूँगा कैसे। गौरव बेटा आप गलत थे पहले, ईश्वरी आप सही थे। सबसे पहले ईश्वरी का करेक्ट आया, फिर साहिल का करेक्ट आया, फिर अनिकेत सही था, फिर सुप्रिया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, रैंडमली क्वेश्चन पूछूँगा, नहीं तो आप पहले से क्वेश्चन पढ़ के रेडी रहते हो, ठीक है। तो आगे के क्वेश्चन पे आते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन का आपको आंसर देना है। क्वेश्चन नंबर 173 और 172। सबसे पहले आपको क्वेश्चन जो है 173 को सॉल्व करेंगे, करेंगे और नंबर के साथ आंसर कर सकते हो। 172 का भी सॉल्व करेंगे। पहले 173 का आंसर देंगे बेटा जल्दी से। अनिकेत गुड बेटा, तेजस्विनी, गौरव, मृणाली सभी लोग मैक्सिमम स्टूडेंट करेक्ट है। शुभम नो बेटा, सी कैसे है? लियांशु सी कैसे है? सी आ रहा है क्या? चेक करो, स्पेस आ गया वहाँ पे। Di acetyl morphine, di methyl morphine, क्या आएगा? मेथिल आएगा या एसिटिल आएगा? ध्यान रखो बेटा, मेथिल एसिटिल, यही तो कंफ्यूज करेगा exam. Answer B is the correct answer for 173। Okay, 172, 172 का क्या है? वेरी गुड बेटा सुप्रिया, गुड शुभम, नो शुभम गलत हो आप। कोक है कि स्मैक है? 172 स्मैक आएगा। 172 का आंसर ए जो है ये करेक्ट है।
चलो आगे बढ़ते हैं। और क्वेश्चन नंबर ये जो आपको दिखाई दे रहा है 22, ओके 22, इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे बेटा जल्दी से। Motile zygote of Plasmodium occur in Liansu, no बेटा। Manav good, Gaurav good, Divya good, Tejaswini no, Ayush no, Aman good. Mosquito बेटा जो जाइगोट का जो होता है मूवमेंट, प्लाज्मोडियम के जाइगोट का मॉस्क्यूटो में गट ऑफ फीमेल एनाफिलिस, यहाँ पे मूवमेंट हो रहा है। जाइगोट तो बेटा वहीं बन रहा है ना, ह्यूमन में तो गैमेट्स रहते हैं, सलाइवरी ग्लैंड में भी नहीं होता, गट में होता है। सलाइवरी ग्लैंड में तो उसका इन्फेक्टिव स्टेज जो है कौन सा होता है, इन्फेक्टिव स्टेज प्लाज्मोडियम का, हेलो, स्पोरोजॉइट्स जो है वो रहता है सलाइवरी ग्लैंड में। ओके गुड, चलो अभी नेक्स्ट क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है और नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आप लोगों का वो है क्वेश्चन नंबर 20। इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, जल्दी से देखो बेटा, आंसर करो। Which one of the following statement is correct with respect to immunity? The antibody against smallpox pathogen produced T lymphocyte antibody are protein molecule, each of which has 4 light chain. Rejection of a kidney graft is the function of B lymphocyte. Perform antibody need to be injected to treat that bite by a viper snake. तुक्का नहीं मारना बेटा, करेक्ट आंसर देना सोच समझ के। जो आंसर दोगे उसका एक्सप्लेनेशन भी चाहिए मुझे। एक्सप्लेनेशन है तो आंसर दो, नहीं तो बस ए बी सी डी नहीं लगा दो। जो भी आंसर दे रहा है उसका एक्सप्लेनेशन चाहिए मुझे। दिव्या आपसे एक्सप्लेनेशन चाहिए मुझे बेटा, एक्सप्लेन करो, चैट में करो नहीं तो वॉइस में करो, हैंड रेज करो, आंसर दो। गौरव नो बेटा, आप दोनों भी टाइम पे गलत हो, स्टेटमेंट बदलना नहीं है, परफेक्ट रहना है, चेक करो अच्छे से।
किसी के भी आंसर नहीं आ रहे। नो बेटा आयुष, नो ईश्वरी। ओके बेटा दिव्या, आपका एक्सप्लेनेशन आया है कि अगर वेरी गुड बेटा, गुड। गौरव बेटा अभी आप करेक्ट हो, थर्ड आंसर आपका करेक्ट आया, फर्स्ट और सेकंड रॉन्ग है। अब आप एक्सप्लेन करोगे क्यों आपने उस आंसर को सिलेक्ट किए। दिव्या ने बेटा आंसर सही दी है और एक्सप्लेनेशन भी सही दी है, दिव्या भोरा अंबाझरी बैच। बाकी किसी का भी आंसर सही नहीं आया है, ओनली वन स्टूडेंट्स आपके इतने लोगों में जो करेक्ट है। और फर्स्ट अटेम्प्ट में ही उसने करेक्ट किए बेटा, ऐसा नहीं कि ए बी सी डी ऐसे ऑप्शन आ रहे हैं अलग अलग। चलो ये बाकी लोगों के होमवर्क रहेंगे बेटा, आंसर मैं अभी बता नहीं रहा हूँ इस क्वेश्चन का, अच्छे से स्टडी करो और बाकी जितने लोग यूट्यूब पे देख रहे हैं वो भी कमेंट करेंगे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं अभी, जिसका आपको आंसर देना है। क्वेश्चन नंबर 157 बेटा, इस क्वेश्चन का आंसर देना है अभी आप लोगों को। मेटास्टेसिस क्या होता है? वॉइस का लेना देना नहीं है। क्वेश्चन नंबर 157 जो है ये सॉल्व करो, वॉइस क्लियर हो नहीं हो कोई प्रॉब्लम नहीं। अब समझ लो बेटा आपका कितना रिवीजन हुआ, कितना समझा और कितना अच्छे से स्टडी हुआ है। देखते हैं इस क्वेश्चन का आंसर कितने लोगों का आता है।
No need to voice clear बेटा, directly solve this question 157 highlighted question. Sahil correct है, ईश्वरी करेक्ट है, Aniket very good, Divya very good. बेटा दिव्या आप इस तरह से सरनेम लिखोगे कीड़े मकोड़े वाले राइटिंग में तो कैसे समझेगा कौन सी दिव्या है। दिव्या बोरा सही है, या आपका समझ में नहीं आ रहा क्या लिखा है, ठीक है, थोड़ा अच्छे से लिखो बेटा वहां पे। किसे बताना है अब इसने बिल्कुल फॉर्मेटिंग एडिटिंग करके। गौरव नो बेटा गौरव, क्यों बेटा गौरव क्यों इतना गलत जा रहे हो आप? इसका करेक्ट आंसर बेटा आंसर सी है, मेटास्टेसिस, न्यू ट्यूमर जो है फॉर्म हो रहा है। कैसे फॉर्म होगा बेटा न्यू ट्यूमर? अलग अलग साइड ऑफ बॉडी पे जाएगा, स्प्रेड होगा, एक ओरिजिनल लोकेशन पे था, यहाँ से उठ के आगे बढ़ेगा, आगे बढ़ते जाएगा, आगे बढ़ते जाएगा, आगे बढ़ते जाएगा, और फिर क्या करेगा बेटा फाइनली वो जो न्यू लोकेशन है वहां पे जाके वो क्या करेगा, अफेक्ट कर देगा। तो उसी को तो बोलते हैं मेटास्टेसिस। क्यों गलत जा रहे हो आप लोग, क्यों नहीं समझ पा रहे हो? ठीक है, समझ में आया? चलो वेरी गुड। चलो आगे का लेक्चर आगे कंटिन्यू करेंगे। किसी के कुछ डाउट्स है तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हो, अदरवाइज नेक्स्ट इसमें हम सारा पोर्शन जो है वो समझेंगे। रिवाइज करके आइए, जो टारगेट दिया गया है आप लोगों को वो टारगेट कंप्लीट कीजिए। ओके, साथ ही साथ be ready for the next test. Okay, यहाँ पे न्यू और लेटेस्ट सारे अपडेट एक सिंगल क्लिक पे आपको मिलेंगे बेटा। और भी बहुत कुछ नया अपडेट यहाँ पे अप, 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 अपलोड किया हूँ मैंने। हाँ बेटा तेजस्विनी, आज प्लांट किंगडम का टेस्ट है। आपको सिर्फ दो जगह ही मेरे साथ कांटेक्ट रखना है, एक तो टेलीग्राम जहाँ पे आपको इंफॉर्मेशन डेली की मिलेगी, और दूसरा टाइनी डॉट सी सी जहाँ पे जितने भी लेक्चर्स हैं, जो स्टडी मटेरियल है, सारे चीज़ों का डेटा मिलेगा। यहाँ पे ज्वाइन कीजिए और बने रहिए XCHANGE INOS NEET BIOLOGY ONLINE CLASS के साथ। मिलते बेटा नेक्स्ट लेक्चर में। Have a nice day, bye bye, welcome Tejaswini.
ये ग्रुप है बेटा, जो पीडीएफ आपको मिल रहा है उस पीडीएफ में इस पेज में जाके भी आप क्लिक करोगे तो डायरेक्टली आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। ये आपको ये पेज मिलेगा और इसी पेज के साथ साथ आपको आगे का भी जो है लिंक नेक्स्ट पेज में मिल जाएगा। पीडीएफ में भी अवेलेबल है सारी चीज, वहाँ से भी आप ज्वाइन कर सकते हो। बाय रुतिका बेटा। बेटा पीडीएफ में आपको ये लिंक मिलेगा, इस लिंक से आप ज्वाइन कर सकते हो हमारे साथ, सारे अपडेट्स मिलेंगे आप लोगों को। चलो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में बेटा, bye bye, have a nice day, thanks for joining.